प्रेतों की दूसरे अध्याय में परसंक्य चत्तिस इसलिए समुचा इसरेल इस बात को जान ले कि परमेश्वन ने इस येश्व को जिसे तुमने कुरूस पर चड़ा दिया था रभू और मसी दोनों धैरा दिया था दूसरी पंक्ति हम आएंगे पहला यहांना 2-6 वो यह कहता है कि वह परमेश्वर मिस्थित है उसे येश्व जैसा जीवन जीना चाहिए हालिलुया आज हम लोग मनन कर गए येश्व के प्रात्ना जीवन पर बनन करके हम लोग का प्रात्ना जीवन पहले जैसा नहीं रहना ज तो जब प्रभु येश्व संसाल में थे सबसे पहले इस बात को समझे कि उनको भी दोस्तों की जरुवत थी मेरी बात समझे वो कोई पहाड में अकेले छुपके अपना जीवन नहीं बिता है वो पार्टियों में गए शादियों में गए पहला मेरे कल शादी में ही था घर प्रभु की पार्टी में गए जितने लोग अपने घर में और प्रभु येश्व का नाम एक बार यह भी पढ़ गया था पेटू और प्यकल जो अपना घर खोलता अपने दोस्तों को बुलाता घर में दावत रखता प्रभु येश्व वहां जाते हम देखे पहला पाए जाते हैं अपने कुरूज पर मनने से पहले भी कुछदिन पर फिर वह भी बातनी दावत में घर में तो इसका मतलब उनको इनको भी सोशल कंपनी चाहिए थी जब हम मनने करते हैं वह वह इंसान है कि मैंने पहले बता कि अपने दोस्तों के घर में और ऍभू सुन तो उस में मनने से पहले उनको कितनी प्राथना की जरुवत थी कि वो चाहते थे को इनके साथ प्रहर में खड़ा रहे है और उनके चेले बार-बार सो रहे थे और ये बार ये शुप भी कितना प्रभार डाल दियोगी कि इनको इस समय की पहचान नहीं है कि ये समय कैसे शेता को दे दिया गया है और ये समय प्रभू के जीवन को कोई भी स्टेडी करेगा वो इस पॉइंट को मिस नहीं कर सकता कि प्रभू प्राथना वाले विरती थे जिसको भी जय पाना है जिसको मसी में खरा जीवन चाहिए जो प्रभू जैसा बनना चाहता है वो बिना उस प्रा बहुत शाम हो चुकी थी, इसलिए उसके सिश्य उसके पास है और बूले, यह एक सुनसान जगा है और शाम भी बहुत हो चुकी है, लोगों को आसपास के गाओं और गाओं और बस्तियों में जाने दो, ताकि वो अपना कुछ खाना मोल ले सके, तो यह चमतकार सब जानते र पूरी रात प्रभू प्रातना करते हैं, लेकिन इस पूरी रात से पहले, पिछली पूरी रात भी उरोने प्रातना की थी, दिन में पूरा दिन लोगों के साथ थे, ठकार देने वाली वह एक्टिविटी होगी, जहां प्रभू चमतकार करते हैं, और सभाविक है कि उसके बाग लोग पहले रेस्ट मांगेंगें कैभार वोता ना आप बेड़ पर हैं और करवटे बदल दें गहीं को रेस्ट की जरुवत थी उसके रबाद भी वो पूरी राथ प्राथ ना में बिदाती है ऐसे मुझते हैं कि प्रेयर की इंपॉर्टेंस प्रभू के लिये क्या थी है? ऑनको लाख बनाब के उस सब गलते हैं, और मैं जानता हूं प्रेयर वधर वो में गलते हैं, और चाहरा जब ठृती रहते हैं, उसकी उपस्थिति में रहते हैं, तब क्यnt lgon कि रहते हैं तब कैस इसे उति लोगों से अलग हो सकते हुं। तो रात को कितने लोग रात को प्रयोर करते है।ब जिसे एक फल और घड़े दिले सकने। जो रात को प्रेयर करता है उनके युपर एक प्रेशर और भी आता है कि दिन अचानक से कुछ ऐसे अग्टिविटीज आतरी जो शरील में त कि हो ते ऐसे हैं मैं इसले राट निक आरे कर तो थे म shut it नहीं कर सकते। फिर आप जितनी भी प्रेयर कर लो एक तो जो नया नया प्रेयर करना सीगता है उसके क्या प्रोल्म है ? वो पहरा दिन जब अच्छे से प्रेयर कर देगा रहत और वो इतना कुछ होगा जिन फिस नी अच्छी हो फिर। टिन से गधने लोग ऐसे है ? आद अपना प्रातना का जीवन, अगर बहुत ठीक कर लिए है, मसीज जीवन बहुत संतर हो जाए है, अब भक्ती जब मैं बोलता हूं, उसमें प्रातना, अराधना, वचन, जो बहुत समय जो आपका और प्रभु का समय है, इसने से सर्च में शुरू से कभी एक्टिविटीज नह बाद में आती है, वर्षिप, प्रेयर, वर्ड, प्रातना कोई विकल्प नहीं है, बिना प्रातना के अर्चा मसीज जीवन जीना असंभव है, बिना प्रातना के प्रभावशाली रूप से सेवा करना असंभव है, जितना अभी शेक हो वेक्ती में, प्रातना में वो इंट इक इतने लोक अप्से लड़ने के लिरों के तिया रहे किनी चीजे आपका ध्यान बठकाने के लिरोंसिज एक बिदा घाते हम आइस कि याद किया अरे वो रूम भी तो साफ नहीं है वहाँ जाके उस रीम पुस्टाफ कर लेते हैं या पेरेंट्स को फोन कर लेते हैं किसी को तो समय बात कर लेते हैं नहीं उसमें जगा और समय का कितना बड़ा प्रभाव होता है ये शुपूरी रात प्रातना करते हैं और अगला पूरा दिन बिजी होता है फिर आकेले होके राट को प्रातना करते हैं तो पहले ईशुखकेसे प्रात्मे करते थे शुख का भर रात बर रात में करते हैं नहीं दिनों मैंने रात खुंप प्रियर चालू कि उसरे दस उद्हेरा बारा तक भी जाञेंगे लाइंगे रात रात घर भर बर वर्शिब शरे चार बजे मैं सब्सक्राइब करें तो तो मैं हार में मत्षर मानने वाला रैकेट लेके प्रेड लेके वह इंटेंसिटी सबसमें बना के रखना कितना कठीन है इंसानों के रुप में हम लोग जानते कि मैं बोलता अगर आपको अगले दिन दिन बर कुछ भी नहीं करना पड़े सब्सक्राइब है ऋप्रम घाय कि आलएक और जाती को उलते हैं तो अगले दिन शाम हो चारवलतों में ताक्त आते हैं कितने लोग रादबर वाले मानेंगे इस बात को सरोट के तो हो सी नहीं जाता कि ताकती नहीं अंदर से भली आप सो लिए फुरा लेकिन अभी क्लॉक चेंट हो गई है अब शुरार पर उठें तीन भर सेवा किये और आप कई बार देखोंगे बिना खाने और बिना पिये रह जब पाप मन में आ जाता है तो हम अपने मन की जब करना चाहते हैं तो अपना दिल परमेशर के साथ नहीं बाढ़ते हैं लेकिन अगर हम वच्छन पर निरंतर मनन करने तो प्रात्ना भी निरंतर होती रहती है अमें देखिए आप एक गंटा प्रात्ना करिए दस मिनिट कर करते हैं आप ज़्यादा प्रात्ना करने से स्वर्ग नहीं जाएंगे चर्च में कंपटीशन नहीं कि कौन कितना प्रेयर करते हैं यहां ज़्यादा स्ट्रेस और फोकस परस्टनल प्रेयर पर दिया जाता है तुम्हारी प्रभू के साथ रिष्टे तो कई विश्टी में आप में प्रेयर एकली इतना गंटा फ्रेयर करते हैं तरह उसके भाद फिले Ps вас यूट परिश्यों ने के जीवनमें प्रात नकि प्राफ मिरता कि बात जो Прאשो कि इनds बिना प्राथना की ये करना संभव था, क्योंकि येश्य मसी ने सारे काम जो उन्होंने किये, प्रमेश्र होने के नाति नहीं कि एक इंसान होने के नाति लिए, अपने हाथ को पूरा शून ने कर दिया, आमें? नहीं है, जिसको परमेश्र की बजना पूरी नहीं करनी, प्राथना क्यों करेगा, वो तो बिना प्राथना के भी ठीक है, लेकि जब ये बाहर महसूस होता है, कि हम अपने जीवन से परमेश्र को महिमा देनी है, तो उसके लिए पहला step होता है, अगर हम प्राटना नहीं करेंगे तो वो गृपा, वो अनूक्र है, मेरे जीवन में कहां से आएगा, नहीं तो प्रावलोबन, अतलीवे, लड़ाई, जगड़े, इसी में जीवन खतम होगा है, कितने लोगे जीवन में लड़ाई हैं, लड़ाई हैं हाथ होटें में, अब आ प्रेशर में कई लोग प्रेयर करना सीख जाते हैं लेकिन अगर प्रेयर की इंपोर्टेंस नहीं समझ में आएगी तो बहुत से प्रेशर से हम लोग रिलीज नहीं होगे सकते हैं मैं प्रातना जीवन ठीक है तो सब ठीक है लेकिन आप दिन में लड़ रहे हो तैंसे कररहे हो गलत रास्ते जा रहा हो बुराईयां कर रहे हो फाल तुछ परशान हो फिर आप प्रेयर कैसे करोगे एक तो प्रेयर से सारी चीजे ठीज हो जाएंगे और यह सारी चीजे चलती रहे तो प्रेयर में एक फ्लो होता है सारी स्ट्रगल का कारण है प्रेयर लाइफ नहीं होना कल भी मीटिंग ती में बता रहते हैं बहुत से लोग आप चुड़ायल बनने के लैड भी नहीं है विश्ट लोगों का फोकस और का कमीट्मेंट कितना स्ट्रॉंग होता है जो भटके हुए हैं उनकी अपनी भक्ति कित है तो आप तारा देख पाएंगे तो जो व्यक्ति प्रात्नाओं के द्वारा उस बादल को तितर वितर नहीं करेगा वो डेस्टिनी को फुल्फिल नहीं कर पाएगा बहुत सो लोगे चले गए बहुत सो लोगे डिप्रेशन ने मान दिया है प्रॉब्लम सब को टेस्ट भ बता सकते हैं प्रभु बता सकते हैं इसे सुनना पसंद करेंगी यह दिन भर और मिनिस्ट्र एक्टिविटी बहुत इंटेंस होती है कई बार मीटिंग इतनी अच्छी होते है फिजिकल मीटिंग कि उसके बादी नीन नीन आगती इतना आनर्द है ठगे वह लेकिन इतना आ सब लोग शीमॉन के सब लोग घर में आजाते हैं प्रभू रात को वापस अलब होते हैं, सोते हैं और सबर उठके वापस प्रेयर केने लगा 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 है। आशीजी धव्यक्ती जिसमें प्रभू से सीक्रेट सीख लिया है। जहां वो टाइम उसके पास है, जहां कोई डिस्टाबेंस नहीं है और उसमें खुल के अच्छे से प्रातना किया। जितना हम ऐसे जी पाएंगे प्रातना में, उतना हम प्रभू की जैसे बनते रहेंगे। तीसरा हम देखेंगे लुका 3-22 में, ये शु अपने बब्तिस्वा से पहले प्रातना करते हैं, अपनी पब्लिक मिनिस्ट्री में जाने से पहले प्रातना करते हैं, अपने जीवन में जो बड़े काम और उनसे पहले प्रातना करते हैं, कई लोग प्रातना करते हैं, दो पातना नीम बन जाएगी, तो सब ठीच है, वो पहले प्रातन में प्रातनां को आप पस्वरदूत की साहता है, आपके आमोग रहए है, आपके पास विज्डम है, आपके पास — डाइयरेक्शन है. यि यहर्शु फारीनामतने मीयाप करें हैं, ब्राफना करते हैं मिर्तियू से पहले हालेलुया स्थिर ये शोग कैसे प्रातना करते हैं हर बड़े एक्षीव्मेंट के बात याद रखिए कई लोगो प्रॉब्लम नहीं गिराती यह कई कही लोगों को पैसे का भाव नहीं मारता है पैसा आ जाना मत देता हुए कही लोगों को तकलीफें नहीं मार पाती ही तीजे सब ठीक होती है तो जब रभव इश्य मेर और आपकी जैसे इसका मतलब है कि हर बड़ी उपलब्दी जो गुरूर जो टेम्टेशन लेके आती है उ यह लोग उनको राजा बनाना चालते हैं तुमको नहीं मालूं कितना सहे के यहां तक आए यह मेरा ब्रेक्ट्रू है लेकिन शुराद्वा प्रेयर करते हैं हमारी तरह उनको भी गमण टेम्टेशन से बचना था ताकि वो पिता की इच्छा में बने रह से हमें फिर लुका शुराँ से सब दोखा है उसा बोमा है जितना व्यास्ति दिन उठ आपराग में करते हैं और सभावी ग्रूप से उल्टा होता है जितना व्यास्ति दिन होता उतनी कम प्राग्न होती है। मैं मलिशिया में था क्वा समय मूझ उसकी घर में लुका था तो 3 4 5 दिन उसके ब सेव में सेव करती हैं ए सब समय यह दो इसτιमें उसके पावजूत जाके करते हैं वह समय जब उनके पास प्रापर रेस्ट नहीं था अपूल इंग नहीं थी लेकिन प्रेयर करने के लिए उनके पास समय प्रापना करते थे लुका 23,49-41 जैसा उनकी रीती थी वो जयतुन पहाड पे जाते हैं और उनके चेले उनके साथ जाते हैं और जब उस जगह पे आगए वो कहने लगे कि प्रापना करो कि तुम प्रापन में ना पड़ो और फिर वो उनसे तोड़ा दूर होके गुट्नों पर आकर प्रापना कर दे लगे डिसाइपल्स जो उनके चेले थे इस वार्निंग के बाद वो सो रहे थे लेकिन जब येश्व को उनका जो नया हो रहा था उनको मारा जा रहा था उसमें बहुत पहाफुल चीजे जो ये शाय में लिखिये वो छूप थे जिसे एक मेमना वथ किले जाता है वो छूप थे तो मतलब इतने सामर्थी रूप से और शांती से उन्होंने सारी तकलीक ले लिए उससे पहले वो प्रातना करके तयार हुए थे फिर साथवी वार येश्व समान जीवन में भी प्रातना करते हैं मत्ती 14.19 खाना है प्रबु खाने के लिए प्रातना करते हैं जब वो दो चेले इम्वास में प्रभू को मिलते हैं और जान पैचानते हैं नहीं प्रभू को उनके दिल जलते रहते हैं जब प्रभू उनको वचन बताते हैं या बात करते हैं लेकिन जब वो खाने बैठते हैं प्रभू उपर देखके धन्यवाद देखके रोटी तोरते ह आप उनको यान आता है हाँ प्रेयर तो मतलब येश्व मस्थी के जीवन में हर स्टेप हर कदम में आने वाला पड़ाव पवित्र किया गया था प्राथना के दौरा आमें खाली खाना नहीं जीवन कहा शेतर प्राथना के दॉरह maast किया गया था work 23 bij कोज के और कोज से कहां प्रिर करते कुछ नहीं जासे नाव कर et उसी कि प्राथन के गलाता हूं तूढ़ेंगे भंस्ता शक्रम कि निकलेंगे या lataf जो जीवन पिता ने दिया अब वो जीवन वो प्राण पिता को ग्रहन हो अमें अब यह तो था ये श्यमसी की प्रादम की शैडूल कैसे थी रात बर सुबह सुबह बड़ी आने वाले आशिशों के पहले जो कदम लेने उनके पहले डिसीजन के पहले बड़ी उपलब्दियों के बाद तकलीफों के लिए तयार करने के लिए आखरी समय पे खाना खाते समय कैसे प्रेयर करते थे हम लोग यहना सत्रा एक में जाते हैं यह बाते कहकर येशों ने अकाश की और देखा और बुला ये परब्बिता वह गड़ी आ करते थे यहि परात नाम पुट्रमान आज यह तेरी इंचा जैसे स्वर में पूरी होती है, वैसे फिछी पर हो, पिता की महिमा, आलोया, दूसरी बात वो कैसे प्रातना करते थे, समर्पन में, तो में 2022-2022 में देख सकते जब वो उस गयाठ सेम नहीं कि गार्डन में होते, बगीची में होते, वो तो पिता यदि तू उसके पर हो कैसे प्रातना करते हैं। लूका बाइस च्वालिश में। हम 22,44 उदर येश्यू बड़ी बेचेहनी के साथ और अधिप तिव्रता से प्रातना करने लगी। उनका पसीना डक्त की बूंदों के समान धर्ती पर गिर रहा था। मतलब उनकी प्राथना में कैसी तीवरता थी। कि पूरे प्राण पिता की तरफ उस तीवरता से पिता की ओर देख रहे। आप लोग इब्रानी पांच साथ परेंगे। येशु ने इस धर्ती पर जीवनकाल में जो उसे मित्यू से बचा सकता था। उचे स्वर में पुकारते हुए और रोते हुए प्रातनाय तथा विंतियां की थी। और आदरपून समर्पन के कारण उसकी सुनी गई। येशु ने अपने जीवन में प्रातनाय और विंतियां की और आदरपून समर्पन यहां वचन के उचे स्वर से पुकारते हुए और रोते हुए। मतलब कोई समझ सकता है कि कितनी वार कभी हुआ है प्राटना में, कि बहुत जो से चीखें निकल ये की बड़ोगाैं करते-करते आप बहुत जोर से रोएं। ये कौन सी प्रातना है है?। पूरे प्रांट स्ट्रेच्ट है पिता की तरफ यहां तीवरता है येश्व के प्रात्ना जीवन में ऐसी तीवरता थी कि कई बार उचे पुकार में रोलते हुए विंतियों के साथ पिता के सामने कौन समर्पन करते वह ने प्रात्ना किये तो यह खाली प्रेया नहीं कि आदमी जो सिर्फ चीजों और कामों में व्यस्त है उसका प्रभाव तो उसकी प्रात्ना के जीवन पर ही पढ़ेगा तो में सब्सक्राइब को विश्वासियों को बच्चों मापाब को समझना चाहिए कि अगर वो व्यक्तिकर समय सब को भक्ति में नहीं मिला तो जीवन कह पहले से बैतर नहीं होना फिर येशु मसीठ एक प्रात्ना को बार बार भार भी करते थे चबएस्वार लिसमें सोबह उने छोड़कर फिर गया और दीसरी बार भी पहले की तरह उन ही शब्दों में प्रात्ना की कोई बोलेगा कि वह एक बार कर लिए बार नी जड़त नह प्रभुय येश्यू ने उनकी प्राफने धन्यवाद के साथ थी, यहांना 11,41,42 में आएंगे, तब उन्होंने उस चटान को अटा दिया, और येश्यू ने अपने आँखे उपर उठाते वे कहा, परम पिता मैं तेरा धन्यवाद करता हूं, कि तूने मेरी सुन ली है, मैं तो प्रभुय येश्यू धन्यवाद प्रातना कबूल होने से पहले ही देते, कई लोग तो बाद में देंगे ना, प्रभुय येश्यू पहले ही धन्यवाद दे रहे हैं, और आखिरी कैसे उप्रेद करता है थे? गुश्वास से, यही प्रभुय ने शीकह, अगर तू प् एक वही में हम लोग हो सकते हैं अगर हम लोग उनकी तरह प्रात्ना करना सीच जाए अगर हम लोग समझ जाए कि प्रात्ना करना कितना जरूरी है बिना प्रात्ना के ये मसी जीवन स्थाफिक नहीं हो सकता बिना प्रात्ना के हम प्रवलोंबरों पर जाए नहीं पा सकते बिर बिना प्रातना के हम सही दिशा में नहीं चल सकते, बिना प्रातना के हम एक फलबंत जीवन नहीं जी सकते, हाललुया, ये है हमारे प्रभु येश्यु मसी का प्रातना का जीवन, उनकी लाइफ में इंपॉर्टेंस प्रेयर की, और फिर के बोले प्रभु मातियस से बनन नहीं होना होगा और क्योंकि जब वो एक समय जगह हो जाती है आप जिसे जब दो लोग प्यार करते हैं चुपके मिलेंगे की नहीं आप सारे दिन का अपॉइंट्मेंट वैसे एज़स करोगे ताकि आप उस ताइम पे अपने से प्यार करने वाले से मिल सके हमें इतने लोग प्रिवार में एक दूसरे के प्रात्ना के समय का भी सम्मान करिए हमें जब लोग डिवोशन में बैठे उस बात का सम्मान करिए क्योंकि वहीं से लाइव बनती है फिर आपके लाइव में जो आपके प्रेयर टाइम को अनुर नहीं करता है आपको स्ट्रिक्ट हो कि उनको डिसभाए में दीक प्रेयर टाइम में से फिर आपको को ये देखना है कि आपके प्रेयर है मन भठकाने के लिए दूसरी चीजा कमें छेफिवास नहीं करनी है कि फर विल ही समय अपना करनी है एक समय पे ऑक हमेशा हमें से समय से हमेशा रोजडिया अभरत अग झाल झाल